आपका स्वागत है मेरे YouTube channel UPSC academy में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास सिक्स, क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ का जो एडमिट कार्ड जामिआ मिलिआ इस्लामिया का जो आपका पेपर है सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन मेरे को, तो उसमें आपको किस तरह से आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड करें वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो आप अपने फ़ोन से, आप अपने जो डेस्कटॉप या आपके पास कोई सिस्टम है तो बहुत ही आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको जो है वो जामिआ मिलिआ इस्लामिया की साइट पर जाना पड़ेगा। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली गूगल पे जाके आप सर्च कर सकते हैं जामिआ मिलिआ इस्लामिया जे एम आई। और जब आप जे एम आई को सर्च करेंगे तो आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिए कि जामिआ मिलिआ इस्लामिया की टू साइट्स हैं। एक जो है जो आपके लिए फॉर्म वगैरह फिलअप कराती है, जो पूरा एडमिशन प्रोसेस है उसको देखती है, तो वो साइट है। और दूसरी साइट जो जामिआ मिलिआ इस्लामिया की मेन साइट है, जो आपकी यूनिवर्सिटी की साइट इसको बोल सकते हो। तो यहाँ पर आप जामिआ मिलिआ इस्लामिया डायरेक्टली सर्च ना करके आप इसको और भी ऐड कर सकते हैं, इसमें सी ओ ई। तो ये अगर आप इसमें करते हैं तो J M I C O E अगर आप सर्च करेंगे तो आप उसको सर्च करने के बाद आप देखेंगे जो पहले नंबर पे यहाँ पर क्या होगा, आपको ये साइट मिल जाएगी जामिआ मिलिआ इस्लामिया J M I C O E dot in. और एक यहाँ पर हम नीचे देखेंगे, मैं साइट की बात कर रहा था W W dot J M I dot A C dot in. तो इस साइट पर आपको नहीं जाना है और इस साइट पर अगर आप जाते हैं तो इस साइट से भी आप जा सकते हैं। मैं इसको अगर राइट क्लिक करके ओपन भी करता हूँ दूसरी नीचे वाली साइट को, तो अब यहाँ पर जब आप ओपन करेंगे तो आप यहाँ ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर जो है इसको ओपन होने दीजिए, ये आपका ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर जब ये ओपन हो जाएगा तो उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बीच में लिंक आती होगी, उस लिंक के थ्रू आप जो है वो जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप देखें क्लिक here for admission, ये आपका, और यहाँ पर जो है वो यहाँ देखिए ये सारी चीज़ें आ रही। अब विजिट, ये आ रहा है फर्स्ट वाला visit W W W dot J M I C O dot in. तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो साइट पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको कट कर दे रहा हूँ। तो अगर आप गलती से इस साइट पर अगर आप पहुँच गए तो उससे भी आप देख सकते हैं, वरना आप जो है वो J M I dot C O E dot in को अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इनकी जो मेन साइट है, मेन साइट का मतलब जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है उस साइट पर आप जा सक-, जा सकते हैं। और इसी साइट के थ्रू हमने जो है वो फॉर्म फिल किया था। तो हमको अल्टीमेटली उस अकाउंट पर जाना है जहाँ से हमने फॉर्म जो है फिल किया था। अब ये साइट ओपन होकर आ जाएगी, आप नीचे नीचे ड्रैग करेंगे, नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद लेफ्ट में ये पूरा एक टैब आ रहा है। इस टैब के अंदर अगर आप ऊपर देखें तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है click here to apply for class six ninth eleventh at Jamia school for session two thousand nineteen twenty. तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो न्यू विंडो ओपन होके आएगा और न्यू विंडो जो ओपन होके आएगा तो उसमें आप जब देखेंगे तो उसमें आपको क्या करना है, आपको जो है वो लॉगिन करना है, ठीक है। आपको देखिए यहाँ पर एक चीज़ आ गई, न्यू विंडो ओपन हो गया। यहाँ पर जामिया स्कूल एंट्रेंस टेस्ट जो है वो ये इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये स्कूल वाला होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर गलती से आप जो है वो यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं यूजी पीजी वाले, तो इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। एम फिल और पीएचडी वाले पे भी क्लिक नहीं करना है, आपको सिर्फ करना है तो सिर्फ इस पर करना है, ठीक है, यहाँ वाले पे। अब यहाँ पर जो है वो आप अगर देखेंगे तो ये ये वाला जो है वो यहाँ पर आप साइन इन कर देंगे। यहाँ पर साइन इन पे जो क्लिक, इस पर क्लिक करेंगे, साइन इन पे जब आप क्लिक करेंगे तो साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस पासवर्ड मांग रहा है। ये वो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड है जब आपने फॉर्म फिल किया था तो वो आपने डाला था। आपको उस अल्टीमेटली अपने अकाउंट पर जाना है। तो मैं यहाँ से एक स्टूडेंट्स का जो है वो यहाँ पर फिल कर दे रहा हूँ और साइन इन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपका एक न्यू टैब आएगा, उसमें डैशबोर्ड होगा और उसमें सारा लिखा होगा। देखिए ये लिखा है application form, preview form, make payment, print form, ये पेमेंट स्टेटस। यहाँ तक जो था जब हम फॉर्म भर रहे थे तो यहाँ तक हमारा सारा आया था। इसमें किसी टैब को ओपन करेंगे आराम से ओपन हो जाएगा, लेकिन हमको जाना है कहाँ पर, एडमिट कार्ड पर। तो एडमिट कार्ड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एडमिट कार्ड पर क्लिक करते ही कुछ डिटेल आएंगी किस कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया। तो ये जो है क्लास इलेवेंथ आर्ट्स के लिए अप्लाई किया है, वो दिखा रहा है। दिल्ली सेंटर आपका कहाँ है, दिल्ली में। वेन्यू ऑफ द टेस्ट यहाँ पर दिखा रहा है और रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ रोल नंबर दिखा रहा है। ये इसके बराबर में लिंक आ रही है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। एडमिट कार्ड, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा यहीं इसी पेज पे नीचे। अब ये आपका एडमिट कार्ड जो डिस्प्ले हो रहा है, इसमें जो टाइमिंग वगैरह सारी दी कि टेन टू ट्वेल्व नून है और सिक्सटीन मई को आपका एग्जाम है, थर्सडे को। और ये आपको एक फॉर्म जो फोटो जो है वो आपको चिपक चिपकाना है यहाँ पर। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें बात की हैं, आपको यहाँ क्या करना है, प्रिंट करना है। तो यहाँ प्रिंट पर क्लिक करिए आप, और आपके पास प्रिंटर है तो आराम से उस प्रिंटर के थ्रू इससे प्रिंट कर सकते हैं। और अगर आप जो है वो यहाँ से आराम से देख सकते हैं। तो अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप क्या करें, किसी कैफ़े पे जाकर आप प्रिंट कर सकते हैं। तो यहाँ से जो है वो आप आसानी से मतलब ये अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप प्रिंटर के थ्रू आप प्रिंट कर सकते हैं, और प्रिंटर नहीं है तो आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन या लैपटॉप में इस फॉर्म जो आपका फॉर्म है, जो आपका एडमिट कार्ड है, उसको देख सकते हैं कि आपका सेंटर कहाँ पर आया, कहाँ पर नहीं, ठीक है। और डेट क्या है, टाइम क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ डिस्प्ले हो जाएंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम ज़रूर मिलेंगे और आने वाले टाइम में जामिया, amu और बीएचयू और जो आपका नवोदया है, इससे रिलेटेड आपके जो स्कूल एंट्रेंस एग्जाम होते हैं क्लास सिक्स, नाइन्थ और इलेवन से रिलेटेड सारी वीडियोस आपको इस पे मिल जाएंगी। और मैं क्लास नाइन्थ और टेंथ का एक्सटेंसिवली जो स्कूल का कोर्स होता है वो मैं कवर करूंगा। तो अगर आपके टच में कोई भी स्टूडेंट्स ऐसा है जो इन चीज़ों को नाइन टेंथ में आए, इन सबसे रिलेटेड तैयारी करना चाहता है तो उसको ज़रूर इन्फॉर्म करें। और मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको आसानी से मिल जाएँ और ये एकदम फ्री है, आपको बिल्कुल कोई भी चार्ज नहीं देना है। बस आपको अच्छे से इसको वीडियोस को जो है स्टडी करना है। मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से पूरी कोशिश करूँगा। मैं एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट, मैं एक इंजीनियर हूँ, मैं इंजीनियरिंग पास आउट हूँ, तो वो सारी चीज़ें आप उन चीज़ बेफिक्र रहें, बहुत अच्छे से आपकी पढ़ाई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। I am Ateek Ahmed signing off.